Welcome back everyone. आज हम स्टार्ट करते हैं cockroach से। Cockroaches are brown or black body animal that are included in class Insecta of phylum Arthropoda. जो cockroaches होते हैं वो कहाँ कैसे होते हैं? ब्राउन और ब्लैक कलर के होते हैं और किसके अंदर आते हैं? क्लास इंसेक्टा और फाइलम आर्थ्रोपोडा। एनिमल किंगडम में भी देखा जाए largest phylum is Arthropoda, second largest is Mollusca. तो आर्थ्रोपोडा की भी कौन सी class? Class Insecta. Bright yellow, red and green colour cockroaches have also been reported in tropical regions. तो ब्राइट येलो, रेड और ग्रीन कलर के cockroaches भी देखे गए हैं कहाँ पे? ट्रॉपिकल रीजन्स में। <clears throat> Their sizes ranges from one by four inches to three inches. इनकी साइज़ क्या होता है? वन बाई फोर इंच से लेके थ्री इंचेस तक जाता है, point six to seven point six centimetre. And have a long antenna. अब इसके कैरेक्टरिस्टिक आ गई कि इसके पास क्या क्या होता है। इसके पास एक लॉन्ग एंटीना होता है, लेग है, flat extension of the upper body, मतलब इसकी अपर बॉडी ऐसे फ्लैट होती है, एंड that conceals head, और उस पर क्या होता है? उस पर फिर हेड होता है। They are nocturnal omnivore that live in damp places. Nocturnal means one who comes out in the night, that live in damp places throughout the world. They have become residents of human homes and thus are the serious pest and vector of several disease. अभी कहाँ रहते हैं? इंसानों के साथ उनके घर में ही रहते हैं, उनके रेजिडेंशियल हो गए, मतलब उनके साथ ही रह रहे हैं और एक सीरियस पेस्ट बन गए हैं जो वेक्टर है बहुत सारे डिजीज़ का, मतलब उसके थ्रू बहुत सारी बीमारियाँ फैलती हैं, वेक्टर। अब now morphology of the cockroach. The adult common species of the cockroach, जो एक एडल्ट कॉमन स्पीशीज है cockroach की, उसे कहते हैं हम पेरी प्लानेटा अमेरिकाना, इसका नाम है ये, तो ये क्वेश्चन इसी के नाम से भी आता है कहीं पर, that is Periplaneta americana. Are about 34 to 53 mm long with wings that extends beyond the tip of the abdomen in the males. अब क्या होते हैं इनकी जो पेरी, पेरी प्लानेटा अमेरिकाना है, मतलब cockroach है, वो क्या है? 34 to 53 mm long है। जो इसके विंग्स है कहाँ तक एक्सटेंड करते हैं, मतलब जैसे ये इसके विंग्स है कहाँ तक एक्सटेंड करेंगे? टिप ऑफ द एब्डोमेन। मान लो ये इसकी एब्डोमेन है और एब्डोमेन के टिप तक इसके विंग्स एक्सटेंड करते हैं, किसमें? मेल्स में, in males. The body of the cockroach is segmented and divisible into three distinct regions. इसकी बॉडी कैसी है? सेगमेंटेड है, सेगमेंट्स में बटी हुई है, तीन रीजन्स में बटी है। पहली head, thorax, abdomen. Head, thorax and abdomen. किस किस में बटी है? हेड में, थोरेक्स में और एब्डोमेन में। Head, thorax and abdomen. The entire body is covered by a hard chitinous exoskeleton brown in colour. जो उसकी पूरी बॉडी है कैसे कवर होती है? The entire body is covered by hard chitinous exoskeleton, मतलब जो भी ये कवरिंग है किसकी बनी हुई है? जो एक्सोस्केलेटन है, आउटर कवरिंग, वो किसका है? काइटिन का बना है, इसलिए कहा गया है हार्ड काइटिनियस एक्सोस्केलेटन, जो कैसा होता है? ब्राउन इन कलर। अब जैसे ये सब दिखा रखा है, ये क्या है? इसका एक्सोस्केलेटन है और किसका बना हुआ है? काइटिन का बना हुआ है।
In each segment exoskeleton has hardened plates called sclerites. अब अब जो हर एक एक्सोस्केलेटन है, नो सॉरी, जो एक्सो, हर एक सेगमेंट में एक्सोस्केलेटन के पास क्या है, हार्डन प्लेट्स हैं, जिन्हें क्या कहते हैं हम, स्क्लेराइट्स। तो ये लाइन इंपॉर्टेंट है। तो in each segment exoskeleton has hardened plates, उन्हें क्या कहा जाता है, स्क्लेराइट्स। अब स्क्लेराइट्स में भी दो चीज़ें हैं, क्या, टर्जाई, टर्गाइट्स और स्टर्नाइट्स। जो टर्गाइट्स हैं वो डॉर्सली होती हैं और स्टर्नाइट्स वेंट्रली होती हैं। तो that is tergite dorsally and sternite ventrally. Dorsally मतलब ऊपर की तरफ, वेंट्रली मतलब नीचे की तरफ मिलने वाला है। तो टर्गाइट्स डॉर्सली हैं और स्टर्नाइट्स वेंट्रली हैं। That are join to each other by the thin flexible articular membrane. और जो एक दूसरे से कैसे ज्वाइन होती हैं, एक थिन आर्टिकुलर और फ्लेक्सिबल मेम्ब्रेन होती है, एक मेम्ब्रेन होती है जिसका नाम है आर्टिकुलर मेम्ब्रेन, जो थिन है, फ्लेक्सिबल है, और उसका उसे क्या बोलते हैं हम, एथेरॉइडल मेम्ब्रेन। तो एथेरॉइडल मेम्ब्रेन क्या करेगी, टर्गाइट और जो स्टर्नाइट है उनको आपस में ज्वाइन करवाती है। तो हमने देखा उसकी बॉडी जो है एक्सोस्केलेटन है, काइटिनियस इन नेचर है, ब्राउन इन कलर है, उसकी बॉडी सेगमेंटेड है, तीन पार्ट्स में बटी हुई है, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन में। अब जो हर एक सेगमेंट है उसमें जो एक्सोस्केलेटन है उसके पास हार्ड प्लेट्स हैं, उन प्लेट्स का नाम है स्क्लेराइट्स। स्क्लेराइट्स में भी अब दो चीज़ें हैं, टर्गाइट और स्टर्नाइट। टर्गाइट्स कहाँ प्रेजेंट है, डॉर्सली, स्टर्नाइट प्रेजेंट है वेंट्रली। अब एक डॉर्सली है और एक वेंट्रली है, तो हमें इन्हें कनेक्ट करना पड़ेगा। कैसे ज्वाइन होंगी दोनों, एक मेम्ब्रेन से ज्वाइन होती है, वो मेम्ब्रेन कैसी होती है, थिन होती है, फ्लेक्सिबल होती है, और उस मेम्ब्रेन का नाम क्या है, आर्थ्रोइडल मेम्ब्रेन। अब देखो इसका डायग्राम देखो क्या है, ये इसका हेड है, ये इसका टेगमेना, ये इसका हाइंड विंड, हाइंड विंग, ये एब्डोमेन हो गई इसकी, ये एनल सर्का है, मेटाथोरेसिक लेग, मीजोथोरेसिक लेग, ये मेटाथोरेक्स, ये प्रोथोरेसिक लेग जो प्रोथोरेक्स से राइज होगा, मीजोथोरेसिक पार्ट है थोरेक्स का ही, तो जो वहाँ से लेग आता है दैट इज मीजोथोरेसिक लेग। जो मेटाथोरेक्स पार्ट है अब वहाँ से जो लेग आता है दैट इज मेटाथोरेसिक लेग, और जो प्रोथोरेक्स से आता है दैट इज प्रोथोरेसिक लेग। तो तीन थोरेक्स जो थोरेक्स है तीन डिविजन्स में बटा है, किस किस में, मीजोथोरेक्स, मेटाथोरेक्स और प्रोथोरेक्स। तो वैसे ही उसके तीन टाइप के लेग हो गए, प्रोथोरेसिक लेग, मीजोथोरेसिक लेग और मेटाथोरेसिक लेग। ये इसकी कंपाउंड आइज हैं और ये इसके फिलीफॉर्म एंटीना है। ये क्या दिखा रहा है, देखो इसकी बॉडी कैसी है, सेगमेंटेड है ये। नाउ हेड, हेड कैसा होता है इसका, Head is triangular in shape and lie anteriorly at the right angle to the longitudinal body axis. Head कैसा है, ट्रायंगुलर शेप का होगा, लाई एंटीरियरली मतलब अंदर की तरफ होगा, आगे की तरफ कैसे होगा, राइट एंगल पे होगा उसकी बॉडी के लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अकॉर्डिंग।
It is formed by the fusion of six segments and show great mobility in all direction due to flexible neck. किसके वजह से बनता है? वहाँ पे फ्यूजन होता है छः सेगमेंट्स का, जो हमने देखा था उसकी बॉडी सेगमेंटेड है। जब छः सेगमेंट फ्यूज़ होती हैं और वहाँ पे मोबिलिटी आती है उसमें सारे सारे डायरेक्शंस में, क्योंकि उसके पास क्या है, फ्लेक्सिबल नेक है। तो हेड ट्रायंगुलर इन शेप हुआ, कैसा है, एंटीरियरली लाई करेगा। अब हमारे दो साइड होती है, इंटीरियर और पोस्टीरियर। पोस्टीरियर मतलब पीछे की तरफ, एंटीरियर मतलब आगे की तरफ। और कैसा है, राइट एंगल है, किस पे, लॉन्गिट्यूडनल बॉडी एक्सिस। बॉडी की ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है, तो इसके कहाँ पे है ये, इसके 90 डिग्री पे मिलेगा, दैट इज़ 90 डिग्री पे। इसलिए इसे बोलते हैं कैसा है ये और कैसे बना है। जब छः सेगमेंट फ्यूज़ हो रही हैं और फ्लेक्सिबल है, ग्रेट मोबिलिटी है हेड की, क्यों है, क्योंकि उसके पास वहाँ पे फ्लेक्सिबल नेक है। तो ये इसका रीज़न है कि क्यों इतनी ग्रेट मोबिलिटी क्यों है, क्योंकि due to flexible neck. The head capsule bears a pair of compound eye. वहीं पे हेड कैप्सूल के पास क्या मिलती हैं, दो कंपाउंड आईज मिलती हैं। पेयर है कंपाउंड आईज का मतलब दो कंपाउंड आई है। A pair of thread like antenna, वहीं पे थ्रेड लाइक एंटीना मिलता है। Arise from the membranous sockets lying in front of the eye. अब आई है, आई के पास यहाँ क्या होता है, मेम्ब्रेनियस सॉकेट्स होते हैं, इसी से निकलते हैं ये antenna. Antenna have sensory receptor. अब एंटीना की क्या क्वालिटी है, उनके पास क्या है, सेंसरी रिसेप्टर है। तो एंटीना हैव क्या है इनके पास, sensory receptors. Have sensory receptors that help in monitoring the environment. क्या काम है इनका, इन्वायरमेंट को मॉनिटर करना, तो ये इंपॉर्टेंट है। क्या है इसका फंक्शन, इनका काम है मॉनिटर करना इन्वायरमेंट को। अब anterior end of the head bear appendages forming biting and chewing type mouth parts. अब ये कह रहा है जो एंटीरियर एंड है हेड का, मतलब फिर से आगे की तरफ का हेड, क्या है उसके पास अपेंडेजेस हैं जो क्या बनाते हैं, एक बाइटिंग काटने के लिए, च्यूइंग चबाने जैसे टाइप के माउथ पार्ट बनाते हैं। तो ये कहाँ बन रहे हैं, anterior end of the head. अब जो माउथ पार्ट है उसके पास क्या क्या है, the mouth part consist of labium या फिर लेब्रम जिसे बोलते हैं upper lip, a pair of mandible, mandible का पेयर है, a pair of maxilla and a labium that is lower lip. A median flexible lobe, एक मीडियन फ्लेक्सिबल लोब होती है जो किसकी तरह काम करती है, टंग की तरह काम करती है, या फिर टंग का दूसरा नाम क्या कहा, कहा गया इसको, हाइपोफैरिंक्स। तो जो इसके पास थे माउथ पार्ट क्या क्या है वहाँ पे, पेयर है मैंडिबल का, मैक्सिले का, labium that is lower lip and labrum it's upper lip. अब मैंडिबल क्या होता है, मैक्सिले क्या होता है, मैंडिबल होता है हमारा लोअर जॉ, मैक्सिले होता है हमारा अपर जॉ।
वहीं पे <clears throat> एक मीडियन फ्लेक्सिबल लोब होती है, मतलब बीच में कैसी है वो, फ्लेक्सिबल होगी और लोब होगी, लाइक दिस स्ट्रक्चर। तो क्या होगी वो, उसे क्या बोलते हैं, वो टंग की तरह काम करती है, या फिर टंग को हम दूसरा क्या बोलते हैं, hypopharynx. Lies within the cavity enclose by the mouth part. और कहाँ रहती है, एक कैविटी के अंदर रहती है, और उस कैविटी को कौन एनक्लोज करता है, उसके माउथ पार्ट्स। अभी हम इसके फिगर्स में भी देखेंगे आगे। अब नाउ यहाँ से स्टार्ट होता है थोरेक्स वाला region. Thorax consist of three parts. अब थोरेक्स के तीन पार्ट्स हैं, अब मैंने डायग्राम में भी बताया था, prothorax, mesothorax and meta and metathorax. तो प्रोथोरेक्स, मीजोथोरेक्स एंड मेटाथोरेक्स। अब थोरेक्स तीन पार्ट्स में डिवाइड है, वैसे ही इसके पास अब तीन टाइप के पैर मिलेंगे, लेग मिलेंगे, three pairs of leg, three different types. तो जो प्रो से होगा, prothoracic leg, mesothoracic leg and metathoracic leg. The head is connected with the thorax by a short extension of the prothorax known as the neck. अब देखो, एक शॉर्ट एक्सटेंशन निकलता है प्रोथोरेक्स, प्रोथोरेक्स से, जिसे हम नेक बोलते हैं, जो क्या करवाता है, कनेक्शन करवा रहा है हेड को थोरेक्स के साथ कनेक्ट करवाता है। सपोज ये ऐसे बॉडी और ये ऐसे हेड होता है, तो ये कैसे कनेक्ट होता है इसके, और ये इसके 90 डिग्री पे होता है। अगर हम ऐसे एंगल देखें दैट इज़ 90 डिग्री, देखिए 90 डिग्री एंगल बन रहा है ना इसके, तो बॉडी की ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है। क्या है ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस? लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस का मतलब ही वही होता है जो हम हेड टू टो की तरफ बॉडी में रन कर रहे हैं, सेंटर टाइप। तो हेड कैसे है उसके 90 डिग्री पे है, ये 90 डिग्री का एंगल बनाता है। अब ये कैसे कनेक्ट होगा, थोरेक्स से कैसे कनेक्ट होगा, तो जो प्रोथोरेक्स है उसका एक छोटा सा एक्सटेंशन निकलता है जो थोरेक्स और हेड को कनेक्ट करवाता है। Each thoracic segment bears a pair of walking legs. वही अभी मैंने बताया, सब थोरेक्स है तो उसके पास क्या होंगे, पेयर ऑफ लेग्स होंगे। The first pair of the wing, अब पहला पेयर विंग का, ये भी इंपॉर्टेंट है। The first pair of wing arises from mesothorax. देखो प्रोथोरेक्स से कोई विंग नहीं आएगा, कहाँ से स्टार्ट होगा, मीजोथोरेक्स से। और सेकंड पेयर कहाँ से आएगा, मेटाथोरेक्स से। अब नाउ द फोर विंग्स जिसे बोलते हैं mesothoracic called the tegmina are the opaque dark leathery and cover the hind wings when at the rest. क्या करता है, जो सबसे पहला पेयर है विंग का अराइज होता है हमारा मीजोथोरेक्स से, दूसरा आता है मेटाथोरेक्स से। पहले विंग के जो पेयर है उसे क्या बोलते हैं, मीजोथोरेसिक या फिर फोर विंग। इसको क्या कहा जाता है, टेगमिना। तो पहले विंग का क्या नाम है, टेगमिना। और कैसा होगा, ओपेक होगा, डार्क होगा, लेदरी होगा। और जब cockroach रेस्ट पे है तो वो किसको कवर करके रखेगा, हाइंड विंग को, हाइंड विंग्स को कवर करके रखेगा। अब हाइंड विंग्स कैसे होते हैं, ट्रांसपेरेंट होते हैं।
The hind wings are transparent, membranous and use in the flight. और यही उड़ने में कौन मदद करते हैं? यही हाइंड विंग्स। तो अभी जैसे अगर हम डायग्राम में देखेंगे, उसके पास ऐसे यह था, एक डार्क था, उसी के नीचे फिर एक लाइट वाला था। तो ये जो डार्क वाला है ये है हमारा जो कहाँ से अराइज हो रहा है, मीजोथोरिक्स से, जिसे मीजोथोरेसिक विंग बोल दो या फिर इसे क्या बोलते हैं हम, टेगमिना। तो ये डार्क है। अब वहीं ये लाइट वाला है, इसे बोलते हैं हाइंड विंग। तो यही हाइंड विंग हेल्प करता है हमारी उड़ने में, फ्लाइट में। नाउ अब हम चलते हैं एब्डोमेन के पार्ट पे। The abdomen in both male and female consist ten segments. क्या है एब्डोमेन के पास? दस सेगमेंट हैं। ये एब्डोमेन रीजन है जैसे इसका, तो कितने सेगमेंट मिलेंगे? या दस सेगमेंट मिलेंगे, चाहे वो मेल हो या फीमेल। इन फीमेल, अब फीमेल में कहाँ डिफरेंस मिलेगा? जो सेवेंथ स्टर्नम है वो कैसा होगा? बोट शेप होगा। और एट और नाइन स्टर्ना के साथ मिलके क्या बनाएगा? ब्रूड या फिर जेनाइटल पाउच। क्या बनाएगा? ब्रूड बोलते हैं या फिर जेनाइटल पाउच बोलते हैं। तो हमने क्या देखा, जो सेवेंथ स्टर्नम है, अच्छे से देखते हैं, जो एब्डोमेन है दोनों, चाहे मेल की बात करें चाहे फीमेल की, टेन सेगमेंट्स में डिस्ट्रीब्यूटेड है। ये ऐसे मान लो इसका एब्डोमेन और ये दस सेगमेंट्स में बटा हुआ है, ठीक। अब चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, ये यहाँ इसके ऐसे विंग्स आते हैं। ये इसका हो गया मीजोथोरेसिक विंग या टेगमिना, इसी के नीचे आता है ये हाइंड विंग। ये इसके फिर यहाँ से पैर आते हैं, नीचे होते हैं थोड़े, और विंग ऊपर, और ड्रेस पे कवर करके रखते हैं। यहाँ इसका हेड होता है, यहाँ एंटीना होता है, यहाँ कंपाउंड आइज होती हैं, और यहाँ इसके मेम्ब्रेनियस होते हैं जहाँ से फिर आगे एंटीना निकलते हैं, ठीक है। तो अब एब्डोमेन क्या है, मेल फीमेल में दस सेगमेंट्स में बटी हुई है। फीमेल में जो सेवेंथ स्टर्नम है वो कैसा होगा, बोट शेप होगा। तो यहाँ लिख लो साइड में, जो ताकि ये यहाँ पे जब पैराग्राफ में पढ़ते हैं तो दिक्कत होती है समझने में, याद करने में, रिकॉल करने में। तो हम इसे लिखेंगे यहाँ पे। किसकी बात करें हम, पहले फीमेल्स की बात करें तो यहाँ पे जो क्या सेवेंथ किसकी बात की जा रही है, सेवेंथ स्टर्नम की। कैसा है, बोट शेप है, और किसके साथ मिलके क्या बनाएगा, जेनिटल पाउच या ब्रूड। एट्थ, तो हम यहाँ लिख सकते हैं plus eighth and ninth sterna के साथ मिलके क्या बनाता है हमारा ये, फॉर्म्स अ ब्रूड और जेनिटल पाउच। क्या बनाएगा, ब्रूड और जेनिटल पाउच।
तो अभी हमने ये पढ़ा, सेवेंथ स्टर्नम बोट शेप है और एट और नाइन के साथ मिलके क्या बना रहा है, ब्रूड या फिर genital pouch. Whose interior part contain female gonophore. अब जिसका इंटीरियर पार्ट, अभी पाउच है, पाउच के भी दो पार्ट होगा, एक इंटीरियर एक पोस्टीरियर। तो इंटीरियर पार्ट जो है वहाँ क्या मिलने वाला है, फीमेल गोनोफोर। क्या मिलेगा, फीमेल गोनोफोर। इस पर spermathecal pores and collateral glands. और क्या फीमेल गोनोफोर मिलेगा, स्पर्माथीकल पोर मिलेगा और कोलेटरल ग्लैंड्स मिलेंगे। तो ये सब कहाँ मिलने वाला है, ये सब मिलने वाला है ब्रूड और जेनाइटल पाउच में। तो ये इंपॉर्टेंट है ये लाइन कि सेवेंथ स्टर्नम बोट शेप है, एट्थ और नाइन्थ स्टर्नम के साथ मिलके ब्रूड या फिर जेनाइटल पाउच बनाती है। अब उसके इंटीरियर पार्ट में क्या क्या मिलने वाला है, female gonophore, spermathecal pore and the collateral glands. Now male, अब हम बात करते हैं मेल की। In males the genital pouch or chamber lie at the hind end of the abdomen, bounded dorsally by the ninth and tenth terga and ventrally by the ninth sternum. अब मेल में क्या है, जो जेनिटल पाउच है या चैम्बर है कहाँ आ रहा है, हाइंड एंड पे आ रहा है एब्डोमेन के, जो डोर्सली ऊपर की तरफ किससे बना है, नाइन्थ और टेंथ टर्गा से, वेंट्रली मतलब नीचे की तरफ किससे बना हुआ है, नाइन्थ स्टर्नम से। तो ये भी याद रखना है, ऊपर की तरफ है नाइन्थ और टेंथ टर्गा, नीचे की तरफ क्या है वहाँ पे ninth sternum. It contains dorsal anus, क्या क्या है उसके पास, डोर्सली ऊपर की तरफ एनस है, वेंट्रली मेल जेनाइटल पोर है और गोनोफाइसिस। तो क्या क्या इसके पास है, dorsal anus, ventral male genital pore and gonapophysis. Male bear a pair of short thread like anal style. अब ये इसका डिफ्रेंशिएटिंग पॉइंट होता है कि male always show style, male हमेशा स्टाइल मारता है। तो ये कैरेक्टरिस्टिक और डिफरेंस, डिफरेंशिंग कैरेक्टरिस्टिक है कि मेल के पास है वो चीज़ और फीमेल के पास नहीं है, दैट इज़ एनल स्टाइल। तो इसे हम ऐसे याद रख सकते हैं, male always show some style. तो male bear a pair of short thread like anal style which are absent in females. तो ये क्या है, इसका एक डिफ्रेंशिएटिंग कैरेक्टरिस्टिक है कि मेल में एनल स्टाइल्स प्रेजेंट होते हैं, फीमेल्स में एब्सेंट होते हैं। In both sexes the tenth segment bears a pair of jointed filamentous structure called anal, anal cerci. अब जो टेंथ सेगमेंट है उसमें चाहे वो मेल हो फीमेल हो, दोनों के पास क्या मिलेगा, एक पेयर, कैसा जॉइंटेड है, फिलामेंटस स्ट्रक्चर है जिसे बोलते हैं हम एनल सर्काई। तो ये दोनों में मिलता है, एनल स्टाइल सिर्फ मेल्स में मिलते हैं।
अब ये इसका स्ट्रक्चर देख रखा है। कंपाउंड आई है, ऑसिलस, ऑसिलस एक सिंपल आई की तरह ही होता है, कंपाउंड आई, फिर एक मेम्ब्रेनियस सॉकेट है जहाँ से एंटीना निकला है। देखो अब जैसे ये इसका हेड है तो इसकी बॉडी, इसकी लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस ऐसे होती है ना, तो देखो फिर से ये 90 डिग्री का एंगल बनता है, तो इसका हेड 90 डिग्री के एंगल पर लाई करता है COCKROACH का, ठीक है। ये इसका मैंडिबल, ये इसका लेब्रम, लेब्रम क्या था? Upper lip, labium lower lip, mandible is lower jaw, maxilla is upper jaw. अगर कंफ्यूजन होता है कि क्या है तो यहाँ लिख लो, मैंडिबल क्या है? लोअर जॉ, मैक्सिला है upper jaw, labrum is upper lip, labium is lower lip. ये मैंडिबल, अब इसके हम देखा था क्या थे, ग्राइंडिंग और इंसीजन, हम देखा था ना कि चूइंग और बाइटिंग टाइप के पार्ट्स है। हाइपोफेरिंक्स एक मीडियम फ्लेक्सिबल लोब है जो टंग की तरह काम करती है। Labrum, mandible, labium, lower lip, maxilla, ये सारे इसके स्ट्रक्चर्स हैं। ये मैक्सिला, ये क्या है, सब हेड रीजन है COCKROACH के। पहला है ये वाला पार्ट्स ऑफ हेड रीजन, दूसरा है उसका माउथ। अब ये जो माउथ पार्ट भी है उसका हेड रीजन में ही मिलेगा। तो हेड रीजन में दो चीज़ें आ गई, एक तो हेड का पार्ट और एक माउथ का पार्ट। नाउ एनाटॉमी, अब हम देखते हैं कि इसकी एनाटॉमी कैसी है, किसकी, COCKROACH की। The alimentary canal present in the body cavity is divided into three regions. कितने रीजन्स में बटी हुई है इसकी एलिमेंट्री कैनाल? तीन रीजन्स में, फोर गट, मिड गट और हाइंड गट। तो एनाटॉमी हमने COCKROACH में भी देखी थी। एनाटॉमी का मतलब क्या होता है, उसके इंटरनल स्ट्रक्चर्स की स्टडी करना, दैट इज एनाटॉमी। और बाहर से कैसे दिख रहा है, दैट इज मॉर्फोलॉजी। तो अब एनाटॉमी पढ़ रहे हैं हम COCKROACH की, तीन रीजन्स में बटा हुआ है, fore gut, mid gut, hind gut. अब माउथ है, उसका माउथ किस में जाके खुलता है, एक शॉर्ट ट्यूबुलर फेरिंग्स में। फेरिंग्स से जाता है वो ईसोफेगस में, ईसोफेगस से जाता है एक बैग लाइक स्ट्रक्चर या सेक लाइक स्ट्रक्चर जिसे बोलते हैं हम क्रॉप, जिसका काम है खाने को स्टोर करके रखना। फिर क्रॉप को कौन फॉलो करता है, या क्रॉप के बाद क्या आता है, गिजार्ड। गिजार्ड का दूसरा नाम होता है प्रोवेंट्रिकुलस। फिर उसके बाद क्या आता है, वहाँ पे मसल्स आती हैं, सर्कुलर मसल्स आती हैं, फिर काइटिनस टीथ आती हैं। तो ये इसका पूरा ये होता है। तो हमें इसे यहाँ फ्लो चार्ट के फॉर्म में याद रखना है कि पहले फेरिंग्स है, फेरिंग्स के बाद आया उसके सलेवरी ग्लैंड या फिर फेरिंग्स के बाद आएगा ईसोफेगस, ईसोफेगस के बाद आता है क्रॉप, क्रॉप के बाद गिजार्ड, गिजार्ड के बाद हिपैटिक सीकाई, फिर मेसेंट्रिक या मिडगट, फिर मेल्फिजन ट्यूब्यूल्स, फिर ईलियम, कोलोन और रेक्टम। तो जिस वे में डायग्राम में शो किया गया है इसी सीक्वेंस में ये प्रेजेंट होते हैं, इसी में एक के बाद एक के बाद ये खुलते हैं। सबसे पहले फेरिंग्स, फिर ईसोफेगस, फिर क्रॉप, क्रॉप के बाद गिजार्ड, गिजार्ड के बाद हिपैटिक सीका है, फिर मीजेंट्रॉन या मिडगट, फिर Malpighian tubule, ileum, colon, then rectum. तो the mouth opens into a short tubular pharynx, ये शॉर्ट ट्यूबुलर फैरिंग्स में खुलता है। अब देखो कैसा है, ये शॉर्ट है, ये लॉन्ग आ जाएगा तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, तो ये याद रखना, शॉर्ट है, ट्यूबुलर फैरिंग्स है, leading to a narrow tubular passage called oesophagus. फिर कैसा पैसेज है, नैरो है ना कि ब्रॉड है। This in turn open into a sac like structure. कैसा स्ट्रक्चर है, सेक लाइक स्ट्रक्चर है, जिसे क्या बोलते हैं, क्रॉप। क्या काम है इसका क्रॉप का, स्टोरिंग ऑफ द फूड, खाने को स्टोर करके रखना। Crop is followed by gizzard, मतलब क्रॉप के बाद क्या आता है, गिजार्ड, या फिर गिजार्ड का दूसरा नाम है proventriculus, proventriculus. It has an outer layer of thick circular muscle and the inner cuticle forming six highly chitinous plate called teeth. तो टीथ कहाँ मिलने वाले हैं, गिजार्ड में मिलने वाले हैं। Gizzard help in grinding. Gizzard, अब देखो गिजार्ड का काम ही क्या है, ग्राइंड करना। तो ग्राइंड कौन करेगा, टीथ करेगा। टीथ कहाँ मिलेंगे, गिजार्ड में। टीथ कौन बना रही है, छह काइटिनस प्लेट हैं जो बनाती हैं क्या, इसके टीथ। गिजार्ड का काम है फूड को ग्राइंड करना। The entire foregut is lined by the cuticle. अब जो पूरी फोरगट है, कहाँ तक फोरगट आ गई, पूरी यहाँ तक, तो उसमें क्या है, पूरी उसे क्यूटिकल ने लाइन किया हुआ है। A ring of six to eight blind tubule called hepatic और gastric caeca is present at the junction of foregut and midgut. तो फोरगट हमारी कहाँ तक है, पूरी गिजार्ड तक, गिजार्ड और या फिर कह सकते हैं हम हिपैटिक सीका जहाँ प्रेजेंट है वहाँ तक है, क्योंकि हिपैटिक सीका प्रेजेंट ही कहाँ है, जहाँ पे फोरगट एंड हो रही है और मिडगट स्टार्ट हो रही है। तो ये कहाँ प्रेजेंट है, present at junction of foregut and midgut. क्या है, हिपैटिक सीका है। तो हमने यही पढ़ा, a ring of six to eight blind tubule called hepatic और gastric caeca is present at the junction of the foregut and midgut which secretes a digestive juice. अब इसका काम क्या है, डाइजेस्टिव जूस को सिक्रीट करना। वहीं पे अगर हम किसके जंक्शन पे चले, midgut, at the junction of midgut and hindgut. अब मिड गट आ गई ये और हाइंड गट आ गई यहाँ, जहाँ एंड होगा उसके ये हाइंड डक्ट यहाँ पे, तो मिड गट और हाइंड गट के जंक्शन पे क्या प्रेजेंट है, दस से पंद्रह, वो सॉरी सौ से डेढ़ सौ येलो कलर के थिन फिलामेंटस मेल्फिजन ट्यूब्यूल्स। क्या प्रेजेंट है, मेल्फिजन ट्यूब्यूल्स। तो हिपैटिक सीका कहाँ थे, फोरगट और मिड गट पे, मेल्फिजन ट्यूब्यूल्स है मिड गट और हाइंड गट पे। और जो हिपैटिक सीका है वह छः से आठ, मेल्फिजन ट्यूब्यूल्स हैं सौ से डेढ़ सौ। They help in removal of the excretory waste. इनका काम क्या है, एक्सक्रीटरी वेस्ट प्रोडक्ट को रिमूव कराना, कहाँ से, हीमोलिम्फ से।
Now hind gut. अब जो हाइंड गट है वो ब्रॉडर है देन मिड गट, मतलब हाइंड गट चौड़ी है as compare to mid gut और डिफ्रेंशिएटेड है इलियम, कोलोन और रेक्टम में। किसमें डिफ्रेंशिएटेड है? इलियम, कोलोन और रेक्टम। देखो इलियम, कोलोन और रेक्टम, यहाँ से क्या स्टार्ट हो रही है हमारी ये हाइंड गट, और ये क्या है? ब्रॉड है। क्या क्या है इसके अंदर? Ileum, colon and rectum. The hindgut is broader than midgut, differentiated into ileum, colon, rectum. Rectum open out through the anus. Rectum कहाँ खुलती है जाके? एनस में। नाउ अब ये हमने इसका देखी पूरी ये एलिमेंट्री कैनाल, इसकी जीआईटी कैसे थी। Now it's moving towards blood vascular system. जो ब्लड वेस्कुलर सिस्टम है cockroach का कैसा है? ओपन टाइप है। Blood vessels are poorly develop and open into spaces. कहाँ पे खुली हुई है? स्पेसेस में खुली हुई है, मतलब कोई प्रॉपर इनकी क्लोजिंग या ओपनिंग नहीं है, ऐसी स्पेस में खुली है और उस स्पेस को क्या कहा जाता है? हीमोसील। तो blood vascular system open type है, मतलब वहाँ पे कोई प्रॉपर वहाँ पे एकदम network of blood vessel capillaries नहीं है। ब्लड वेसल्स पुअरली डेवलप हैं, किसी भी स्पेस में जाके खुल जाती हैं, किसी भी नहीं, एक स्पेस में जाके खुलती हैं, उस स्पेस को कहते हैं हम हीमोसील। अब जो विसरल ऑर्गन्स हैं वो लोकेटेड है हीमोसील्स में, वो उसी में पड़े हुए हैं। तो ये स्पेस है, यहीं पे उसके विसरल ऑर्गन्स पड़े हुए हैं, ऐसे डूबे हुए हैं इनके अंदर। तो that haemocoel are bathed in the blood, located है हीमोसेल्स में और ब्लड में पड़े हुए हैं, बाथेड है। अब ब्लड को क्या कहा जाता है? हीमोलिम्फ। ब्लड को क्या कहा जाता है? हीमोलिम्फ। और हीमोलिम्फ से ही क्या निकाल रहे थे? मेल्फिजन ट्यूब्यूल एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स को निकालते हैं हीमोलिम्फ से। तो हीमोसील क्या है? स्पेसेस हैं जहाँ पे क्या है, जो एक स्पेस है हीमोसील, वहीं पर जो सारे विसरल ऑर्गन्स हैं कहाँ लोकेटेड होते हैं? उस स्पेस में, उसे हीमोसील कहते हैं। और कहाँ पे डूबे हुए हैं? ब्लड के अंदर, ब्लड को कहते हैं हीमोलिम्फ। अब हीमोलिम्फ क्या है, हीमोलिम्फ की कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं। Haemolymph is a composed of colourless plasma and haemocytes. किसका बना हुआ है? कलरलेस प्लाज्मा और हीमोसाइट्स का बना है। Haemocyte that is cell, cytes means cell, haemo means something related to the blood. तो कलरलेस प्लाज्मा और हीमोसाइट्स हैं। Heart of the cockroach consist of the elongated muscular tube lying along the mid dorsal line of the thorax and abdomen. तो अब जो हार्ट है cockroach का कैसा है? एलोंगेटेड मस्कुलर ट्यूब है, कैसे लाई करता है? Mid dorsal line of the thorax. तो ये, ये क्या है? Mid line of the mid line किसकी है? थोरेक्स की। और कैसी? Dorsally. It is differentiated into tunnel shaped chambers with ostia on either side. और ये कैसे डिफ्रेंशिएटेड है? ये डिफ्रेंशिएटेड है टनल शेप चैम्बर्स में। कैसे चैम्बर्स हैं? देखो टनल शेप चैम्बर्स होते हैं और क्या होता है? ऑस्टिया, मतलब with ostia on either side, दोनों तरफ क्या है? ऑस्टिया। अब जो blood from the sinuses enter the heart through the ostia, blood कैसे एंटर करेगा? साइनस का मतलब बेसिकली होता है कैविटी टाइप। तो blood from the sinuses enter heart through ostia. तो साइनस से ब्लड आता है, हार्ट में एंटर करता है किसके थ्रू? ऑस्टिया के through, and pumped anteriorly to sinus again, और वापस से फिर साइनस में वापस चला जाता है।
ये क्या है इसकी एंटीरियर एओर्टा, ये इसकी एलरी मसल है और ये हार्ट के चैम्बर हैं। तो हार्ट में ब्लड आएगा, किसके थ्रू आएगा? ऑस्टिया के थ्रू। ये इसके ऑस्टिया हैं और ये हार्ट, ठीक है। और हार्ट में ऑस्टिया के थ्रू आ रहा है और ऑस्टिया में भी कहाँ से आ रहा है? साइनसिस के थ्रू आता है। तो ये इसका सर्कुलेटरी सिस्टम हुआ पूरा कि ओपन टाइप है, ब्लड वेसल्स पुअरली डेवलप हैं, हीमोसील है, वहाँ पे विसरल ऑर्गन्स पड़े रहते हैं। ब्लड के अंदर हीमोलिम्फ है, ब्लड, अब हीमोलिम्फ किसका बना है? कलरलेस प्लाज्मा, हीमोसाइट्स, इन सब का बना है। हार्ट ऐसा है COCKROACH का, मस्कुलर ट्यूब है जो मिड डोर्सल लाइन पे लाया करता है। थोरेक्स और एब्डोमेन डिफ्रेंशिएटेड है, टनल शेप चैम्बर्स में, फनल शेप चैम्बर्स में डिफ्रेंशिएटेड है। ऑस्टिया है दोनों तरफ, ब्लड साइनस से आता है, एंटर करता है हार्ट में ऑस्टिया के थ्रू और वापस से साइनस में चला जाता है। तो कैसे हैं इसके जो डिफ्रेंशिएट, जो ये हार्ट के जो चैम्बर्स हैं ये कैसी है, हम बोल सकते हैं फनल शेप्ड हैं। चैम्बर्स ऑफ हार्ट कैसे हैं? फनल शेप्ड। देखो फनल ही बनता है ना, दैट इज फनल शेप्ड। तो यहाँ लिख लो कैसे हैं इसके, funnel shaped. Now respiratory system. Respiratory system क्या है, क्या क्या है उसके पास? नेटवर्क ऑफ ट्रैकिया है जो ओपन होता है ten pair of small hole called spiracles present on the lateral side of the body. Respiratory system के पास क्या है? ट्रैकिया का नेटवर्क है जो कैसे खुलते हैं? दस पेयर ऑफ स्मॉल होल्स के थ्रू खुलते हैं, जिसे बोलते हैं स्पायरिकल्स, जो कहाँ है? बॉडी के लेटरल साइड। तो जैसे अगर ये COCKROACH है तो ये इसकी लेटरल साइड होती है, ठीक है। लेटरल साइड पे क्या है? छोटे छोटे होल्स हैं, तो उसे क्या कहा गया हमने? स्पायरिकल्स कहा। कितने हैं ये? दस पेयर हैं। और क्या होता है, इसके थ्रू जो ट्रैकिया है वो खुलता है, किनके थ्रू? छोटे छोटे होल्स की तरफ, जिन्हें कहा जाता है स्पायरिकल्स, और वो क्या है? दस पेयर हैं। थिन ब्रांचिंग ट्यूब्स जिसे बोलते हैं ट्रैकियल ट्यूब, किसमें डिवाइडेड है? सब डिवाइडेड इनटू ट्रैक्यूल्स। क्या करती हैं? ऑक्सीजन लेके जाती हैं एयर से टू द ऑल पार्ट्स। तो जो ट्रैकियल ट्यूब्स हैं जो सब डिवाइडेड हैं ट्रैक्यूल्स में, क्या करती हैं? इनका काम है ऑक्सीजन को ले जाना एयर से और बॉडी के हर पार्ट को ऑक्सीजन देना। The opening of the spiracle is regulated by the sphincter. अब जो स्पायरिकल प्रेजेंट है, जैसे ये बॉडी थी, बॉडी के लेटरल साइड थी, बॉडी की लेटरल साइड पे स्पायरिकल्स हैं। जो स्पायरिकल्स की ओपनिंग है कौन रेगुलेट करता है? स्फिंक्टर। अब इसकी ओपनिंग कौन रेगुलेट करेगा? यहाँ पे एक स्फिंक्टर टाइप होगा, वो क्या रेगुलेट करेगा? इसकी ओपनिंग, कब इसे खुलना है कब इसे नहीं खुलना है। स्फिंक्टर रेगुलेट करते हैं स्पायरिकल्स की opening. Exchange of gases take place at the tracheoles by diffusion. अब ये लाइन इंपॉर्टेंट है कि एक्सचेंज ऑफ गैसेस कहाँ होता है? ट्रैक्यूल्स पे होता है एक्सचेंज ऑफ गैसेस, और किसके थ्रू होता है? थ्रू डिफ्यूजन। तो ये लाइन इंपॉर्टेंट है इसके रेस्पिरेटरी सिस्टम में। क्या था? नेटवर्क ऑफ ट्रैकिया था जो खुल रहा था स्पायरिकल्स के थ्रू। स्पायरिकल टेन पेयर्स है, कहाँ प्रेजेंट थे? बॉडी की लेटरल साइड पे। और फिर हमारा फर्दर जो ट्रैकियल ट्यूब आती है फर्दर डिवाइडेड है ट्रैक्यूल्स में, उसका काम है ऑक्सीजन को लेना एयर से और हर पार्ट में डिवाइड करना। तो स्पायरिकल की ओपनिंग्स कौन रेगुलेट करता है? स्फिंक्टर रेगुलेट करता है। और एक्सचेंज ऑफ गैस कहाँ पे होता है? ट्रैक्यूल में होता है डिफ्यूजन के थ्रू। नाउ एक्सक्रीशन और एक्सक्रीटरी सिस्टम।
The excretion is performed by the Malpighian tubule. कौन परफॉर्म करता है? Malpighian tubule. Each tubule is lined by the glandular and ciliated cell. अब जो हर एक ट्यूब्यूल है कौन लाइन करके रखा उसको? ग्लैंडुलर और ciliated cell. They absorb nitrogen waste product and convert them into uric acid. अब इनका काम क्या है? जो नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट हैं बॉडी में, उसके हीमोलिम्फ में, उसे उठाएँगे, कन्वर्ट करेंगे यूरिक एसिड में और उसे फिर एक्सक्रीट आउट कर देंगे थ्रू द हाइंड गट। कहाँ से होगा? हाइंड गट। हाइंड गट क्यों? क्योंकि वहाँ पे रेक्टम था, रेक्टम कहाँ जाके खुला था? एनस में। तो एनस के थ्रू क्या होगा? यूरिक एसिड एक्सक्रीट आउट हो जाएगा। देयरफॉर इसलिए इनको क्या कहा जाता है? यूरिकोटेलिक, क्योंकि इनका जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है या फिर जो वेस्ट प्रोडक्ट है दैट इज यूरियो यूरिक एसिड, और इसलिए इन्हें कहा जाता है uricotelic. In addition the fat body, nephrocytes and the uricose gland also help in excretion. अब ये लाइन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। मेल्फिजन ट्यूब्यूल्स के अलावा कौन उसकी एक्सक्रीशन में हेल्प करता है? Fat bodies, nephrocytes and the uricose gland help in excretion. यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। ये खत्म हुआ इसका excretory system. Now moving towards nervous system. The nervous system of the cockroach consists of series of few segmentally arranged ganglia joined by paired longitudinal connectivities on the ventral side. अब जो नर्वस सिस्टम है cockroach का, उसके पास क्या है? सीरीज है पूरी, एक सीरीज है। किसकी? फ्यूज्ड, फ्यूज सेगमेंट्स हैं जो कैसे अरेंज है? गैंग्लिया की तरह अरेंज है और कैसे ज्वाइन की गई हैं? एक लॉन्गिट्यूडनल कनेक्टिव है कहाँ पे? वेंट्रल साइड, मतलब आगे की तरफ एक लॉन्गिट्यूडनल से कनेक्टिव होती है वेंट्रल साइड की तरफ, जिससे वो कनेक्टेड है। अब जो थ्री गैंग्लिया है लाई इन द थोरेक्स, तीन गैंग्लिया कहाँ लाइन करते हैं? जैसे इसका पूरा पार्ट है, तीन गैंग्लिया लाई करेगा थोरेक्स में और छह कहाँ लाई करने वाले हैं उसके nervous system of the cockroach spread through the body. Three ganglia lie in the thorax, तीन गैंग्लिया उसके थोरेक्स रीजन में आ जाएँगे and six in the abdomen, और छह कहाँ आते हैं इसके एब्डोमेन में आते हैं। तो टोटल नौ गैंग्लिया हुए, ठीक है। तो नर्वस सिस्टम के पास क्या है? सीरीज ऑफ फ्यूज गैंग्लिया है जो कैसे ज्वाइंट है? लॉन्गिट्यूडनल कनेक्टिविटी से, वेंट्रल मतलब उसके पीछे की तरफ से ज्वाइन किए गए हैं। तीन गैंग्लिया उसके थोरेक्स में आते हैं, छह उसके एब्डोमेन में आते हैं। अब जो नर्वस सिस्टम है cockroach का, वो स्प्रेड है उसकी पूरी बॉडी में, थ्रू आउट द बॉडी स्प्रेड है। अब जो हेड है वो थोड़ा ही पार्ट होल्ड करता है नर्वस सिस्टम का, जिसके वजह से अगर हम cockroach का हेड रिमूव कर दें तब भी वो सर्वाइव कर पाता है। तो ये लाइन भी इंपॉर्टेंट है। The nervous system of the cockroach is spread through the body. The head holds a bit of nervous system while the rest is situated along the ventral मतलब belly side part of its body. बाकी कहाँ होता है उसके वेंट्रल बेली साइड की तरफ होता है। So now you understand that अगर हम head of the cockroach cut off भी कर दें, हटा दें, तो it will still live for as long as one week, तब भी वो एक हफ्ते तक जिंदा रह सकता है। अब इसका रीज़न क्यों रहता है? क्योंकि हेड रीजन में जो ब्रेन रिप्रेजेंट करता है सुप्रा ईसोफेगल से, या फिर हम कह सकते हैं इसका रीज़न ये है कि जो उसका मैक्सिमम पार्ट है नर्वस सिस्टम का कहाँ लाई कर रहा है उसके वेंट्रल साइड में बैली के, और उसका हेड थोड़ा ही पार्ट होल्ड करता है उस नर्वस सिस्टम को, इसलिए अगर उसका हेड को कट भी कर दिया जाए cockroach को, इसलिए वो एक हफ्ते तक सर्वाइव कर सकता है।
In the head region brain is represented by supra oesophageal ganglion. अब ब्रेन को कौन रिप्रेजेंट करता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, supra oesophageal ganglion which supply the nerve to antenna. अब यहाँ से नर्व जाती है एंटीना को, ये हमारा यहाँ था हेड ऐसे, यहाँ इसकी कंपाउंड आई, ये मेम्ब्रेन, यहाँ पे एंटीना, तो यहाँ पे ब्रेन होगा। ब्रेन को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, सुप्रा ईसोफेगल गैंग्लियन, जो नर्व सप्लाई दे रहे हैं किसको, एंटीना को नर्व सप्लाई देते हैं, ठीक है। And compound eyes, compound eyes को भी देंगे। In cockroach the sense organ are antenna. अब ये भी इंपॉर्टेंट है, जो COCKROACH है उसके अंदर सेंस ऑर्गन्स क्या क्या हैं। तो in the cockroach the sense organs are antenna, eyes, maxillary palp and labial palp and anal cerci. ये सारे उसके सेंसरी ऑर्गन्स हैं। सिर्फ एंटीना ही सेंसरी ऑर्गन नहीं होता, उसका एंटीना, उसकी आई, उसकी मैक्सिलरी पैल्प, लेबियल पैल्प और एनल सर्काई, ये सब उसके सेंसरी ऑर्गन्स के अंदर आते हैं, ये सेंस ऑर्गन्स के अंदर आते हैं। This line is very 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 important, क्योंकि सबको लगता है सिर्फ एंटीना ही उसका सेंस ऑर्गन है, नहीं, antenna, eye, maxillary palp, labial palp and anal cerci, these all are the sense organ. The compound eye are situated at the dorsal surface of the head. कहाँ पे है? डोर्सल सरफेस पे ही है। Each eye consist of about 2000 hexagonal ommatidia. क्या होते हैं इसके पास? हर एक आई के पास लगभग 2000 हेक्सागोनल ओमेटीडिया होते हैं। With the help of several ommatidia एक cockroach receive a several image of an object. अब इतने सारे इसके पास ओमेटीडिया हैं तो हम क्या कह सकते हैं, इतने सारे ओमेटीडिया हैं इसलिए एक ऑब्जेक्ट की बहुत सारी इमेज बनती हैं। और इस टाइप के विजन को क्या कहा जाता है, known as mosaic vision with more sensitivity but the less resolution. अब जितनी ज़्यादा इमेजेस तो उसको रिजॉल्व करने में उतनी ही दिक्कत होने वाली, इसलिए कहा जाता है लेस रिजोल्यूशन। लेकिन सेंसिटिविटी ज़्यादा है, वो देख उस चीज़ को अच्छे से देख पाएगा, सेंस कर पाएगा, इसलिए इसका विजन कैसा होता है, मोजाइक विजन। क्यों होता है? क्योंकि हर एक आई के पास लगभग 2000 हेक्सागोनल ओमेटीडिया होते हैं, जिसकी वजह से एक ऑब्जेक्ट की बहुत सारी इमेजेस बनती हैं। इतनी ज़्यादा इमेज उतना उसके रिजॉल्व, उसको रिजॉल्व करने में दिक्कत होने वाली, इसलिए कहा जाता है मोजाइक विजन, मतलब सेंसिटिविटी ज़्यादा और रिजॉल्विंग नेचर कम। तो more sensitivity but the less resolution. Being common during the night hence called nocturnal vision. और कैसे कॉमन होता है? ड्यूरिंग नाइट, इसलिए इसे कहा जाता है नॉक्टर्नल विजन। नाउ अब ये इंपॉर्टेंट है, उसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम अलग अलग होता है क्योंकि COCKROACH डायशियस होती हैं, मेल अलग फीमेल अलग, तो ये इंपॉर्टेंट है, अब इसे पढ़ते हैं। तो cockroaches are the dioecious and the both sexes have well developed reproductive organ. Cockroaches कैसे हैं? डायशियस है, मेल और फीमेल अलग अलग हैं, इसलिए इनका वेल डेवलप्ड रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है। जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है उसके पास पेयर ऑफ टेस्टिस मिलेगा, जो कहाँ लाई करने वाली है, lateral side of the fourth and six abdominal segment. ये एब्डोमिनल सेगमेंट है, इसकी जो चौथी सेगमेंट होगी और छठी सेगमेंट होगी और उसके लेटरल साइड पर लाई करने वाला है pair of testes. From each testis arise a thin vas deferens which opens into ejaculatory duct. अब यहाँ से एक वास डेफरेंस निकलेगी, वास डेफरेंस जाएगी इजैकुलेटरी डक्ट में।
इजैकुलेटरी डक्ट किसके थ्रू होते जाती है? सेमिनल वेसाइकल के थ्रू, ठीक है। अब इजैकुलेटरी डक्ट ओपन होती है एक मेल गोनोफोर में, जो कहाँ पे होता है? वेंट्रल टू एनस, एनस के वेंट्रली लोकेटेड होता है उसका मेल गोनोफोर। एनस कहाँ थी? डॉर्सली प्रेजेंट थी, और उसके वेंट्रल पीछे क्या होगा? मेल गोनोफोर। तो इजैकुलेटरी डक्ट जाके कहाँ खुलती है? मेल गोनोफोर में जाके खुलती है हमारी इजैकुलेटरी डक्ट। तो ये यहाँ से निकली, फिर से क्या निकलती है? सबसे पहले ये टेस्टीज हैं, हर एक टेस्टिस से क्या अराइज होती है? वास डेफरेंस। वास डेफरेंस से जाके खुलती है हमारी इजैकुलेटरी डक्ट, और इजैकुलेटरी डक्ट से में खुलने से पहले कहाँ से जाती है वो? सेमिनल वेसाइकल। तो हम कह सकते हैं पहले आती है वास डेफरेंस, फिर आती है सेमिनल वेसाइकल, और फिर आती है इजैकुलेटरी डक्ट। इजैकुलेटरी डक्ट जाके कहाँ खुलती है? मेल गोनोफोर में। कहाँ खुलती है? मेल गोनोफोर। तो हम इसे लिखेंगे क्या है ये इसका? मेल गोनोफोर। तो मेल गोनोफोर में खुलेगी। मेल गोनोफोर कहाँ है? एनस के वेंट्रली, और एनस कैसे लोकेटेड होती है हमारी? डॉर्सली। ये मैंने आपको रफ डायग्राम बनाया कि ओवरव्यू समझाने के लिए कि कैसे क्या चीज़ें प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। अब जो एक कैरेक्टरिस्टिक मशरूम शेप का ग्लैंड प्रेजेंट होता है कहाँ पे? सिक्स्थ और सेवेंथ एब्डोमिनल सेगमेंट पे, जो क्या काम करता है? एक्सेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड का काम करेगा। ये एब्डोमेन है, यहाँ चौथी और छठी पर टेस्टिस थी, अब छठी से लेके सातवीं तक वहाँ क्या प्रेजेंट होने वाला है? एक मशरूम टाइप का ग्लैंड प्रेजेंट होने वाला है, जो किसका काम करेगा? एक्सेसरी। क्या काम करने वाला है? एक्सेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड का काम करने वाला है सिक्स्थ और सेवन्थ एब्डोमिनल सेगमेंट पे। अब जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया है कैसे रिप्रेजेंट होता है? बाय मेल गोनापोफाइसिस और फेलोमेयर। कौन रिप्रेजेंट करता है इसका एक्सटर्नल जेनिटेलिया? मेल गोनापोफाइसिस या फिर फेलोमेयर। जो कैसा होता है? काइटिन का बना है, काइटिनियस है, asymmetrical structure surrounding the male gonophore. और किसे सराउंड करके रखता है? मेल गोनोफोर के आसपास मिलता है। यहाँ पे हमें मेल गोनापोफाइसिस काइटिनियस होता है, इसे हम मेल या फिर फेलोमेयर भी बोलते हैं। ये क्या है? एक्सटर्नल जेनिटेलिया। अब स्पर्म कहाँ स्टोर होते हैं? सेमिनल वेसाइकल में। कहाँ स्टोर हो रहे थे स्पर्म? सेमिनल वेसाइकल में। सेमिनल वेसाइकल कहाँ थी? ये वाला पार्ट। पहली तो क्या थी? वास डेफरेंस, ये थी सेमिनल वेसाइकल। सेमिनल वेसाइकल क्या करेगी? स्पर्म को स्टोर करेगी। The sperm are stored in seminal vesicle and are glued together in the form of bundles called spermatophores. यहाँ पे स्टोर होते हैं और एक बंडल की तरह उन्हें ग्लू कर दिया जाता है, चिपका दिया जाता है, फिर क्या बन जाते हैं वो? Spermatophores, which are discharge during the copulation. और यही स्पर्मेटोफोर्स डिस्चार्ज होते हैं कॉपुलेशन के टाइम पे। तो ये था पूरा मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। क्या देखा? मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के पास पेयर ऑफ टेस्टीज है, कहाँ लोकेटेड है वो? ये थी हमारी टेस्टीज, इधर कहाँ लोकेटेड थी? फोर्थ और सिक्स सेगमेंट पे। फिर ये था हमारे इधर क्या? मेल गोनोफोर, फिर है उसके उधर एक गोनापोफाइसिस और ये इसकी एनस, ठीक है।
तो ये इसका हमने पूरा मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम देखा। तो यहाँ हम लिख सकते हैं मेल, ताकि यहाँ कंफ्यूजन ना हो, डीमार्केशन करना है क्योंकि कहाँ से मेल स्टार्ट हो रहा है। फिर यहाँ से नीचे से आ रहा है हमारा फीमेल। तो मेल में देखा कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के पास पेयर ऑफ टेस्टिस हैं जो बॉडी के लेटरल साइड हैं, फोर्थ और सिक्स एब्डोमिनल सेगमेंट पे हैं। ईच टेस्टिस से क्या निकलती है, थिन, कैसी थिन, वास डेफरेंस ना कि थिक, ओपन होती है इजैकुलेटरी डक्ट में। इजैकुलेटरी डक्ट में आने से पहले कहाँ खुलती है वो, सेमिनल वेसाइकल में। अब जो इजैकुलेटरी डक्ट है वो खुलती है मेल गोनोफोर में, कहाँ सिचुएटेड है, ventral to anus, anus dorsally located है, तो उसके वेंट्रली लोकेटेड है मेल गोनोफोर। अब एक वहीं पे कैरेक्टरिस्टिक मशरूम शेप का ग्लैंड होता है जो सिक्स और सेवन्थ एब्डोमिनल सेगमेंट पे मिलेगा। उसका काम है एक्सेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड की तरह काम करना। एक्सटर्नल जेनिटेलिया रिप्रेजेंट होता है मेल गोनापोफाइसिस या फिर फेलोमेयर, जो काइटिनियस है, एसिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है और कहाँ मिलने वाला है, मेल गोनोफोर के को राउंड करते हुए मिलेगा। जो स्पर्म है स्टोर होता है सेमिनल वेसाइकल में, वहाँ पर उनको ग्लू किया जाता है आपस में एक बंडल के फॉर्म में और वहाँ बनता है स्पर्मेटोफोर जो डिस्चार्ज होता है ड्यूरिंग कॉपुलेशन। अब यहाँ से स्टार्ट होता है हमारा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, तो हम इसे मार्क करते हैं, that is female reproductive system. कहाँ से स्टार्ट है हमारा ये, तो यहाँ लिखेंगे हम फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, फीमेल, ठीक है। The female reproductive system consist of two large ovaries. क्या उसके पास दो लार्ज ओवरीज हैं, वो भी कहाँ लेटरली लाई करने वाली है, सेकंड और सिक्स एब्डोमिनल सेगमेंट पे। Each ovary is formed of a group of eight ovarian tubules और ओव्यूल्स। किसकी बनी होती है, हर एक ओवरी ग्रुप होता है आठ ओवेरियन ट्यूब्यूल्स का या फिर ओवेरियोल्स का, उनको मिला के बनती है हमारी हर एक ओवरी। उसके पास क्या है, containing a chain of developing ova, वहाँ पे एक ऐसे चेन टाइप होती है, ऐसे डेवलपिंग ओवा, अभी देखेंगे डायग्राम में, ठीक है। Oviduct of each ovary unite into a single median oviduct also called vagina. अब ये जो ओविडक्ट है, एक हर एक ओवरी से आती है, एक सिंगल ओविडक्ट बनाती है मीडियन, जिसे हम बोलते हैं vagina, which opens into genital chamber. A pair, अब फिर ये जाके कहाँ खुलती है, जेनाइटल चैम्बर में जाके खुल जाती है। A pair of spermatheca is present in the six segment which opens into genital chamber. वहीं पे एक पेयर होता है स्पर्मेथीका का जो कहाँ प्रेजेंट होता है, सिक्स सेगमेंट में, जो ओपन होता है जेनाइटल चैम्बर में। तो क्या है इस रिप्रोडक्टिव सिस्टम में फीमेल का, उसके पास दो लार्ज ओवरीज हैं, दो लार्ज ओवरीज हैं, आठ ओवेरियंस के बन के बनती हैं ये, या फिर ओवेरियन ट्यूब्यूल कहा जाता है। इनके पास चेन ऑफ डेवलपिंग ओवा होती है, ओविडक्ट दोनों ओवरी से निकलती है, कॉमन मीडियन ओविडक्ट बनाती है जिसे हम वजाइना भी कहते हैं। वजाइना जाके खुलता है जेनाइटल चैम्बर पे। वहीं पे एक पेयर होता है स्पर्मेथीका को जो सिक्स सेगमेंट पे प्रेजेंट होता है और ओपन होता है वो भी जेनाइटल चैम्बर में। Sperm are transfer through spermatophores. Sperm किसके थ्रू ट्रांसफर होते हैं, स्पर्मेटोफोर्स के थ्रू ट्रांसफर होते हैं। Sperms are transfer through the spermatophores. किसके थ्रू हो रहे हैं, स्पर्मेटोफोर्स के थ्रू हमारे स्पर्म ट्रांसफ़र होगा। Their fertilized egg are encased in capsule called ootheca. अब जो फर्टिलाइज्ड एग है, जहाँ मतलब फर्टिलाइजेशन हो गया है, स्पर्म और ओवा फ्यूज करके फर्टिलाइजेशन हो गया है, अब वो एक बंद किसके अंदर ढक एनकेस मतलब रखे गए हैं एक कैप्सूल के अंदर, जिसे हम बोलते हैं ऊथीका। अब ऊथीका कैसा होता है? Dark reddish blackish brown capsule. एक कैप्सूल होता है जो कैसा होता है? डार्क रेडिश ब्राउन टाइप होगा, जो about three by eight inches या एट एम एम लॉन्ग होगा। They are dropped और glued to a suitable surface, उनको ड्रॉप किया जाता है या रख दिया जाता है एक सुटेबल सरफेस पे, यूजुअली इन क्रैक्स, मतलब गड्ढों में या सर्विसेज में जहाँ पे बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी हो और जहाँ पे खाने का सोर्स अच्छा हो। तो उस ऐसे गड्ढे में रखा जाएगा जहाँ बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी हो, खाने का सोर्स हो। ऑन एन एवरेज जो फीमेल प्रोड्यूस करती है नाइन से दस ऊथीका, each containing fourteen to sixteen egg, मतलब एक जो एवरेज फीमेल प्रोड्यूस करेगी नौ से दस उथीका, ठीक है। उथीका क्या था? एक फर्टिलाइज कैप्सूल, जहाँ पे फर्टिलाइजेशन के बाद जो कैप्सूल है, हर अब हर एक जो ऊथीका है, मतलब एक ऊथीका के अंदर क्या मिलने वाला है? चौदह से सोलह एग्स मिलने वाले हैं, ठीक है। The development of Periplaneta americana is paurometabolous, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका जो डेवलपमेंट है कैसे होता है? Paurometabolous, meaning there is a development through the nymphal stage. कैसे डेवलपमेंट हो रहा है? निम्फ स्टेज आ रही है, उसके थ्रू वहाँ पे डेवलपमेंट हो रहा है। जो nymph look very much like adult, adult की तरह ही दिखता है। The nymph grow by a moulting about thirteen times, लेकिन एडल्ट बनने से पहले वो अपने आप को तेरह टाइम मोल्ट करता है, तेरह थर्टीन टाइम्स अपनी शेप, अपना स्ट्रक्चर चेंज करता है एडल्ट फॉर्म तक पहुँचने तक। अब जो next to the last nymphal stage, मतलब नेक्स्ट टू लास्ट, लास्ट वाली के नेक्स्ट जो निम्फल स्टेज होती है उसके पास क्या आते हैं? विंग पैड्स। लेकिन जो एडल्ट COCKROCH है हमेशा उसी के पास क्या होता है? विंग्स मिलते हैं। Many species of cockroach are wild and are of no economic importance yet. बहुत सारे COCKROCH के स्पीशीज़ हैं जो है वाइल्ड हैं, उनके अभी तक इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस नहीं पता है। तो कुछ फ्यू स्पीशीज़ ऐसी है जो रहती है अराउंड द ह्यूमन हैबिटेट, जो पेस्ट की तरह काम करती हैं, खाना ख़राब करती हैं, कंटामिनेट करती हैं, उनका स्मेली एक्सक्रीटा होता है और वो ट्रांसमिट करती हैं बहुत सारी बैक्टीरियल डिजीज़ को by contaminating the food material. तो बैक्टीरियल डिजीज़ कैसे ट्रांसमिट करिए? फूड मटीरियल को कंटामिनेट करके। तो यहाँ पे इसका फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम खत्म हुआ, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी खत्म हो गया। फिर देखा कैसे फर्टिलाइजेशन होता है, फिर ऊथीका कैप्सूल होते हैं, एक टाइम पे नौ से दस ऊथीका रिलीज होते हैं। अब हर एक ऊथीका में कम से कम चौदह से सोलह एग मिलते हैं। इसका डेवलपमेंट पोरोमेटाबुलस होता है, मतलब बहुत सारी लिम्फ स्टेज आने वाली हैं जब जाके वो एडल्ट बनेगा। इसमें कितना होता है? थर्टीन बार मोल्टिंग्स होता है। और जो लास्ट स्टेज से नेक्स्ट स्टेज होती है लिम्फ वाली, वहाँ पे उसके पास विंग पैड्स तो होते हैं, लेकिन जो रियल विंग्स होते हैं वो एडल्ट के पास ही मिलते हैं। अब इसका डायग्राम देखते हैं एक बार। ये देखो ऊपर मेल वाला, ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। ये क्या है? टेस्टीज है। थोड़ा और जूम करते हैं।
क्या है ये? टेस्टीज बॉडी के लेटरली साइड है, पेयर है। फिर टेस्टीज जाके कहाँ खुली? वास डेफरेंस। वास डेफरेंस से पहले फिर सेमिनल वेसाइकल, फिर आती है इजैकुलेटरी डक्ट। ये है इजैकुलेटरी डक्ट, ये सेमिनल वेसाइकल और ये वास डेफरेंस। ये फेलोमेयर्स देखे थे हमने, कहाँ प्रेजेंट थे ये? जो मेल गोनोफाइसिस को कर रहे थे। Anal cercus, caudal style that is anal style two, pseudopenis, titillator, left phallomere, फिर ये फैलिक ग्लैंड है, ये स्मॉल ट्यूब्यूल्स है और ये लॉन्ग ट्यूब्यूल्स है। तो ये हम कई बार लेबलिंग में आता है कि ये क्या क्या चीज़ है, तो ये अच्छे से देखो, ये पहले लॉन्ग ट्यूब्यूल, फिर ये स्मॉल ट्यूब्यूल और ये फैलिक ग्लैंड। ये टेस्टीज है, ये सेमिनल वेसाइकल कहाँ है देख लो, ये है इसकी सेमिनल वेसाइकल, ये है सेमिनल वेसाइकल, ये है वास डेफरेंस। सेमिनल वेसाइकल में क्या होता है? स्पर्म स्टोर हो रहे थे, फिर ग्लू हो रहे थे स्पर्मेटोफोर बनाने के लिए, दैट इज सेमिनल वेसाइकल। फिर इजैकुलेटरी डक्ट, ये है राइट फेलोमेयर, ये राइट फेलोमेयर, फिर है ये वेंट्रल फेलोमेयर, फिर आएंगे कॉडल स्टाइल, ये है इसकी सूडोपेनिस, सूडोपेनिस, लेफ्ट फेलोमेयर और ये टिटिलेटर। तो ये था इसका मेल रिप्रोडक्टिव वाला पूरा। अब ऐसे ही देखते हैं हम फीमेल का। जो टिटिलेटर होता है ना, मतलब उसका काम ही यही है, लेफ्ट फेलोमेर का पार्ट है, हम इसे ऐसे बोल सकते हैं, टिटिलेटर लेफ्ट फेलोमेर का पार्ट होता है। और फेलोमेर का काम क्या होता है? कॉपुलेशन में हेल्प कराना। अब देखते हैं फीमेल। देखो दो, एक पेयर है, लार्ज ओवरी है, फिर ओविडक्ट आई दोनों कॉमन में, एक में जाके खुली जिसे बोला कॉमन ओविडक्ट और वजाइना, फिर ये जाके कहाँ खुलती है? जेनाइटल चैम्बर में, जेनाइटल पाउच। जेनाइटल पाउच किससे मिला के बनता है? वेस्टिबुलम और जेनाइटल चैम्बर को मिलके बनता है जेनाइटल पाउच। ये क्या है? इसके कोलेटरल ग्लैंड्स हैं। ये क्या है इसके पास? स्पर्माथीका है यहाँ पे, और ये क्या है इसका? गोनापोफाइसिस। ये क्या है? पूरा फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। तो ऐसे हमारा यहाँ पे ये पूरा कॉकरोच कंप्लीट हुआ। अब इसको एक बार दोबारा रीड आउट करना, <coughs> क्योंकि सारी चीज़ें इसमें याद रखने वाली हैं कि कौन सी चीज़ कहाँ लोकेटेड है, किस सेगमेंट पे लोकेटेड है, क्या क्या है, कौन किसको सराउंड करता है। तो इसमें ये इंपॉर्टेंट है, डायग्राम्स इंपॉर्टेंट है और इसका हर एक सिस्टम इंपॉर्टेंट है, कहाँ पे क्या चीज़ें हैं। तो इसको रीड आउट करना, जितना रीड आउट करोगे उतना चीज़ें याद होंगी। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, वहाँ से फिर कंटिन्यू करेंगे हम इसमें इसका टिश्यू वाला पार्ट। तब तक के लिए थैंक यू।